दोस्तों यह है बोईंग कमपनी का C-17 ग्लोब मास्टर जिसे 1980 और 1990 के बीच में मैक डॉबल्स एंड डगल्स के द्वारा डेवलप किया गया था इस जहाज का वजन 128,100 किलोग्राम है इसको पावर देने के लिए प्रेट एंड विटनी के चार F-117 PW-100 टर्वोफैन इंजन्स लगे हुए हैं हर इंजन 189.9 किलो न्यूटन का थ्रश जनरेट करता है इसे तीन लोगों के क्रू द्वारा ऑपरेट किया जाता है ये दुनिया के सबसे बड़े माल वाहिक विमान में से एक है ये 70,000 किलो का साजो समान लेकर उड़ान भर सकता है या फिर एक साथ 1500 जवानों को लेकर जा सकता है इसको दुनिया के 8 देसों के सेना के दोरा यूज किया जा रहा है जैहिंड